Hello everyone, I hope all of you are keeping fine and welcome to YouTube channel jklatestinfo. आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन और साथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करने आई हूँ। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि J and K bank banking associates के एग्ज़ाम जो हैं फर्स्ट ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं और हमने अपनी इंग्लिश सेक्शन जो थी वो हमने बहुत हद तक कवर भी कर ली है, क्योंकि मैंने आप लोग के साथ टेन टू फिफ्टीन मार्क्स का जो आपका सेक्शन रहती है, इंग्लिश सेक्शन का सिलेबस रहता है, उसमें टेन टू फिफ्टीन मार्क्स का जो पोर्शन है वो कवर अप करने की कोशिश की थी। ठीक है, तो उसी को कंटिन्यू करते हुए हम आप लोग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ जो है वो लाए हैं। इंग्लिश सेक्शन में पर्टिकुलरली हम आप लोग के साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ जो है वो लेके आने वाले हैं। For the upcoming twenty plus days हम लोग आप लोग के साथ क्या करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है इंग्लिश सेक्शन के डील करेंगे। मैं आप लोग को बता सकती हूँ कि अगर आप लोग क्या करते हैं, हम हमारे साथ इस सेक्शन को ज्वाइन करते हैं, इस सेशन को ज्वाइन करते हैं, तो आप अपने ट्वेंटी प्लस मार्क्स जो है इंग्लिश सेक्शन में सिक्योर कर सकते हैं। ठीक है, हम क्या करेंगे, हर रोज़ जो आपकी वीडियो जो हम आपके लिए लेके आएंगे उसमें क्या होंगे, डेली के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो आप लोग के लिए रहेंगे। वो क्वेश्चन जो होंगे उन क्वेश्चन में ना कि सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे, in addition to those previous year questions आपके लिए हम लोग जो है मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस भी होंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी होंगे और उसके साथ साथ जो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमें लगेंगे वो हम आप लोग के लिए लेके आएंगे इस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ में। इस सीरीज़ के अंदर जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमारा सिलेबस जो था वो J and K bank banking associate का क्या है, मैंने आप लोग को अपनी इंट्रोडक्शन लेक्चर में भी बताया था जब हमने J and K bank banking associates और पीओ के लिए जो इंट्रोडक्शन था इंग्लिश सेक्शन का वो आप लोग के लिए जब हम लेके आए थे, मैंने आपको तब भी बताया था कि हमारे पास क्या है, वोकेबलरी सेक्शन रहता है। और मैंने आपको तब भी बताया था कि वोकैबुलरी सेक्शन में हमारे पास ईडियम्स एंड फ्रेसेस होते हैं, स्पेलिंग टेस्ट होते हैं, एंटोनिम सिनोनिम्स होते हैं और वर्ड स्वैप होता है। वर्ड स्वैप में हम लोग को क्या करता है कि कॉमनली आजकल वर्ड स्वैप जो है वो पूछा जा रहा है। बेसिकली वर्ड स्वैप में हमारे पास क्या होता है कि हम लोगों को क्या चीज़ दी होती है, फिलर्स टाइप ही होते हैं, ये भी ये भी फिलर्स टाइप ही होते हैं। और हम लोग को क्या दिया होता है, कोई वर्ड दिया होता है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमें वहाँ पर दे रखा होगा ग्रो, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हमें दे रखा होगा ग्रो, ठीक है, और ऑप्शंस में हम लोग को दे रखा होगा ग्रोथ, ठीक है, जैसे कि अगर ऑप्शंस में दे रखा होगा ग्रोथ या फिर दिया होगा डिक्लाइन, ठीक है, और कोई सेंटेंस हमें साथ में दे रखा होगा, ठीक है, जैसे कि I will grow. For example मैं आप लोग को यहाँ पे थोड़ा सा समझा देती हूँ कि वर्ड स्वैप में क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल आपको दिया होगा द ट्री ग्रोस, ठीक है, the tree grows, the tree grows, और ग्रोस जो होगा वो बोल्ड में आप लोग को दे रखा होगा और लास्ट में आपके पास ऑप्शंस होंगे ग्रोथ, ठीक है, या फिर आप ऑप्शन होगा डिक्लाइन। तो आपको बताना है कि क्या ये ग्रोथ, ग्रो जो वर्ड है इसको रिप्लेस करने की ज़रूरत है या नहीं है। जैसे कि आप लोग द ट्री ग्रो, आपको पता है कि द ट्री ग्रोस जो है वो अपने आप में ठीक है, तो इधर तो आपको रिप्लेस करने की ज़रूरत है नहीं इसकी ग्रोथ से या डिक्लाइन से, बट बहुत से केसेस में आपको वर्ड को स्वैप करने की ज़रूरत होती है दूसरे वर्ड के साथ। तो इस तरह से वर्ड स्वैप आपको आ जाता है वोकेबलरी सेक्शन में। और जिस तरह से हम लोग वीडियोस आपके लिए लेके आ रहे हैं, आपके लिए जो स्पोकन इंग्लिश कोर्स है जो स्पोकन इंग्लिश कोर्स है वो भी आप लोगों का साइमल्टेनियसली चल रहा है, उसमें भी मैं आप लोग के साथ हमेशा बहुत सारे इडियम्स एंड फ्रेसेस, जो आपके जो वर्ड्स हैं, एंटोनियम सिनोनियम्स हैं, जो मैं आप लोग के साथ उस सेक्शन में भी आपके साथ स्पोकन इंग्लिश कोर्स में भी आपके साथ डील करती हूँ, तो वो भी आपके लिए helpful रहेगा। आप वो वीडियोस को भी देखते रहिए, तो आपकी वोकेबलरी जो है वो मैं इन्हांस करने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हूँ। हर एक वीडियो में मेरी आप लोग के लिए एंड में कोई ना कोई फ्रेजेस, वर्ड्स और एंटोनियम सिनोनियम्स ज़रूर रहते हैं। तो ये था जी आपका वोकेबलरी सेक्शन। आप लोग जानते हैं कि आरसी मैं कवर अप करवा चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप लोग jklatestinfo चैनल पे इंग्लिश की जो जे एंड के बैंक की प्लेलिस्ट है, आप वहाँ पर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन देख सकते हैं। मैंने आप लोगों का जो सेंटेंस इंप्रूवमेंट या पैरा जंबल्स है ये भी मैं आप लोगों का कवर कर चुकी हूँ। ये फाइव मार्क्स का रहता है और ये भी फाइव मार्क्स का रहता है, ये दोनों मैं आप लोग के साथ कवर कर चुकी हूँ। एरर डिटेक्शन में भी मैंने आपके साथ प्रीपोजिशन बेस्ड एरर्स जो हैं या फिर आर्टिकल बेस्ड एरर्स और subject verb verb agreement based errors जो हैं वो भी मैं आप लोग के साथ कर चुकी हूँ। वो वीडियोज़ भी हमारे jklatestinfo चैनल पे इंग्लिश जे एंड के बैंक की इंग्लिश प्लेलिस्ट में आपके पास वो स्टोर्ड है, आप लोग वहां जाके इन वीडियोस को देख सकते हैं। उसके बाद देख लीजिए जो चीज़ें मैं आप लोग को जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ होगी उसके बारे में बता दूं कि उसमें मैं आप लोगों के साथ जो है वो मिक्सचर लेके आऊँगी क्वेश्चन का। मिक्सचर से मेरा मतलब है कि मैं आप लोगों के साथ पूरी इंग्लिश सेक्शन, जैसे कि थर्टी मार्क्स की जो सेक्शन आपकी रहती है इंग्लिश सेक्शन की J and K bank banking associate के लिए, वो पूरे के पूरे थर्टी मार्क्स का मैं आप लोगों के साथ हर वीडियो में अलग-अलग टॉपिक के ऊपर अमेलगमेशन ऑफ क्वेश्चंस लेके आऊँगी, जिसमें एरर बेस्ड क्वेश्चंस भी रहेंगे, आरसीज भी रहेंगी, एंटोनियम सिनोनियम्स भी रहेंगे, कुछ फिलर्स भी हम लोग करेंगे, ठीक है, कुछ पैसेज बेस्ड टेस्ट या पैरा कंप्लीशंस भी हम करेंगे, जिसमें आपको बताऊंगी कौन सा वर्ड किस चीज़ के लिए आपको क्या टेक्निक यूज़ करनी है, अगर आपको वर्ड रिप्लेस करना है तो आपको कौन सी टेक्निक यूज़ करनी है। मेरा इस वीडियो का, इस वीडियो का बेसिक पर्पस यही था कि मैं आप लोगों को ये बता दूं कि जो हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ रहेगी उसमें आप लोगों के लिए अमेलगमेशन होगी डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस की। जो इंग्लिश सेक्शन से हमें लगता है कि जो अमेलगमेशन होगी और अमेलगमेशन होगी डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस की। और ऐसा हम लोग क्यों करेंगे, हम लोग इसीलिए करेंगे कि ताकि आपकी प्रिपरेशन जो है वो ऑल राउंड प्रिपरेशन हो। मैं हर एक टॉपिक से कुछ क्वेश्चंस जो हैं आपके लिए हर वीडियो में लेके आती जाऊंगी, जिससे आपकी जो प्रिपरेशन है वो जल्दी से जल्दी हो जाएगी। जैसे कि हम लोग को मालूम है हमारे पास ट्वेंटी प्लस डेज हैं, ज़्यादा डेज नहीं है, तो मैं सारे क्वेश्चंस की अमेलगमेशन सीरीज़ जो है वो हर वीडियो में लेके आऊँगी। आप लोग को हमारे साथ बने रहना है और आप लोगों को उन जो मेरी वीडियोज़ हैं उन लोगों को अच्छे, उन वीडियोज़ को अच्छे से फॉलो अप करना है ताकि आपकी तैयारी जो है और अच्छे से हो सके, ठीक है। तो thank you for your trust on jklatestinfo। और अगर आप लोग जो है हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो I can assure you that कि आप अपने ट्वेंटी प्लस मार्क्स जो हैं वो इंग्लिश सेक्शन में हंड्रेड परसेंट आपके सिक्योर जो हैं वो हो जाएंगे। आई होप आपके लिए वीडियो helpful रही और आप जो हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ है उसको ज्वाइन पक्का करेंगे। Thank you and keep learning and keep practicing.